नमस्कार, Rituskitchenkorner में आपका स्वागत है और आज हम बनाने जा रहे हैं kiwi cake, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस। चलो फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने एक मिक्सर जार लिया है, इसमें दही ऐड कर दिया है आधा कप। इसके बाद में हम इसमें kiwi ऐड कर देंगे। kiwi की मात्रा आपको ज़्यादा नहीं लेनी है, सिर्फ आधी ही kiwi आपको ऐड करनी है। इसे मैंने छोटे पीसों में काट लिया है और मैं इसे यहाँ ऐड कर रही हूँ। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद में इस तरह से हो जाएगा। अब मैं एक बाउल लेती हूँ, इसमें शुगर ऐड कर देती हूँ। मैंने पौना कप शुगर ली है और इसमें रिफाइंड ऑयल हम यूज़ कर देते हैं। आप घी का और बटर का भी यूज कर सकते हैं। और साथ में इसे अच्छे से विस्कर की सहायता से मिला लेते हैं। ये हमारा इस तरह से ही मिलेगा। हमने पाउडर शुगर का यूज़ किया था, ये इस तरह से ही दिखाई देगा। अब हम इसमें kiwi का जो मिक्सचर है वो उसे ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिला लेंगे और ये इस तरह से हो जाएगा। विस्कर से हमें इसे अच्छे से ही मिक्स करना है। शुगर पूरी डिज़ोल्व हो जानी चाहिए। अब हम एक छलनी लेते हैं और छलनी में मैदा लेंगे एक कप और इसके बाद में इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। यहाँ हमने बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर इनको ऐड कर दिया है और इसे अब हम छान लेंगे। बेकिंग सोडे की मात्रा आपको ज़्यादा नहीं रखनी है, इसकी क्वांटिटी आपको जितना इसमें बताया गया है उतना ही रखना है। ज़्यादा रखने से आपका cake ख़राब हो सकता है। और प्लीज़ किसी भी स्टेप को आप यहाँ स्किप ना कीजिए, नहीं तो आपका cake अच्छा नहीं बनेगा। और अब हम इसे छान लेते हैं। छानने के बाद में विस्कर से इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे और ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद में ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। kiwi cake बहुत ही अच्छा लगता है और आप इसे ज़रूर बनाकर देखें एक बार। अगर आपको बैटर गाढ़ा लगता है तो आप इसमें दूध भी यूज़ कर सकती हैं, पर ये जो मैंने बताया है ये परफेक्ट मेजरमेंट है।
अब हम यहाँ पे एक भगोना लेते हैं, उसे ग्रीस कर लेंगे और बटर पेपर लगा लेते हैं और सारे बैटर को इसमें डाल देते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको जैसे वीडियो अपलोड हो सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। हम इसे सेट कर देते हैं। हम इसे गैस पे बना रहे हैं तो अब हम एक कुकर में नमक और स्टैंड ऐड कर देते हैं और साथ में भगोना इसमें रख देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन है उसकी सीटी निकाल देते हैं और ढक्कन को लगा देंगे। इस तरह से हमने इसे बंद कर दिया है। आप कढ़ाई में भी इसे बना सकते हैं। बनने में 45 से 50 मिनट का समय इसमें लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, cake बनकर रेडी है। हमने इसे रिमोट कर दिया था। अब हम इसकी डेकोरेटिंग कर लेते हैं। बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफी हमारा cake तैयार हुआ है। ये देखिए एकदम स्पंज जैसा। मैंने इसको यहाँ पर क्रीम से डेकोरेट कर लिया है। ये देखिए कितना अच्छा cake तैयार हो रहा है, बिल्कुल मार्केट के जैसा। आप इसे आसानी से घर पर तैयार कर सकते हैं और बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है।
और बिल्कुल मार्केट के जैसा हमारा ये cake तैयार हुआ है। देखिए हमने इसे काट के भी दिखाया है, बहुत ही सॉफ्ट है और डिलीशियस रेसिपी हमारी ये तैयार हुई है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर देखिए। धन्यवाद।